ओके तो अब हम लोग बढ़ेंगे नेक्स्ट पेपर के तरफ में विच इज यॉर एप्रिल 2023 ठीक हैं तो इसे वेरी सिंपल पेपर तो आई हम लोग इसका पहला कॉश्ट से चालू करते हैं a singer has the following utility function which is uw is equal to lnw show that this utility function is iso elastic the singer measures their wealth as the present value of their future earnings they are concerned about possible future damage to their voice and consider the following scenarios no damage slight damage severe damage present value of earnings the singer is considering buying insurance to cover their loss of earnings if their voice is damaged the insurance will pay a lump sum equal to the reduction in the present value of earnings compared to the no damage scenario calculate the singer's expected loss when compared to no damage calculate the maximum premium the singer would be willing to pay for this insurance based on their utility function discuss briefly what your answers to parts 2 and 3 suggest about the singer's appetite to risk suggest two reasons why an insurer may not want to cover this risk basically utility function the first question that they are asking is isoelastic so isoelastic ke liye sabse bhele humlokko nikala na padeega u dash w so u dash w will be 1 by w us ke baad humlok calculate u double dash w so this is minus 1 by w square pher humlok nikala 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 nike r w so r w humlok hae ga minus w into u double dash w by u dash w right so this is coming out to be 1 by u dash w right so this is coming out to be 1 and then r dash w so r dash w 0 iso iso constant relative risk aversion ठीक है और अगर constant relative risk aversion होगा तभी वो क्या बोलेंगे उसको हम लोग आईजो आईजो इलास्टिक बोलेंगे ठीक है आईजो इलास्टिक बोलेंगे इसके बाद अपने को बोला इसके इसेज़के इसे सब्सक्राइबर दे गांज़के जैपने फीचे बैलास्टिक है और सब्सक्राइबर रॉकर मांच पर पत्रालो कोई अगर्मेंगे नहीं होगा तो 15 लाक होगा हलका सा डैमेज होने से 2 लाक कम होगा तो which is 15 लाक माइनस 13 लाक और इसका होने का जो प्रोबाइबिलिटी है ये है 5% फिर प्लस 15 लाक से जिदा 10 अजार मतलब 14 लाक 90 अजार का घाटा होगा इसका प्रोबाइबिलिटी है 0.1% ठीक है ना? So this is basically the expected loss ठीक है? क्योंकि देख आपने को बोला है expected loss अगर कोई डैमेज नहीं होगा तो 15 लाक कमाएगा 15 लाक्स बट अगर हलका सा भी डैमेज हो रहा है तो 2 लाक कमा रहा है और फिर यहाँ पर तो पूरा ही कमा रहा है तो 10,000 यह आ रहा है सिर्फ आउड फिर फिर लाक्स ठीक है? क्याल्कुलेट दी मैक्सिमम प्रेमियम देख इंगर वोट बी विलिंग तो पे पर इस इंशॉरंस बेस्ट अन देर यूटिलिटी फंक्शन तो मैक्सिमम प्रेमियम के लिए जो एक्वेशन है मैक्सिमम प्रेमियम के लिए जो एक्वेशन है इस एक्सपेक्टेशन ओफ यू डब्लू माइनस एक्स विच इक्वल तो यू डब्लू माइनस टी ठीक है? डब्लू जो है मेरा वो है करेंट वेल्थ एन एक्स मेरा लॉस है सो एक्सपेक्टेशन अव यू डबलू माइनस एक्स सो डबलू वेल्थ माइनस एक्स ठीक है अभी बेसिकली हम लोग को यहाँ पर क्या करना है अपने पास में तीन लेवल्ब्स है वेल्थ के लॉस हटाने के बाद चीज समझो बेसिकली पहला में क्या आ रहा है अगर नो डाइमेज हुआ इन्टू इसका होने का प्रोबाबिलिटी इस नाइन्टी फोर पॉंट नाइन परसेंट फिर उसके बाद में यू थर्टीन लाक्स इन्टू फाइव परसेंट फिर प्लस यू यू डबलू माइनस एक्स लिकॉज इस 15 लाक, 13 लाक और 10 थाज़न इंकॉरपरेट्स राइट नाइस चुद भी इक्वल तो यू वेल्थ क्या है 15 लाक्स ठीक है अगर कुछ नहीं होगा तो 15 लाक्स का बिसिकली अपना अर्निंग्स का present value है, minus P, अब इस equation को अगर हम लोग solve करेंगे, तो वहाँ से अपना आ जाएगा maximum premium P, मैंने दो चीज़ कराया था, एक मैंने कराया था maximum premium और एक मैंने कराया था minimum premium, तो maximum premium, minimum premium दोनों करना is very important for your exams, तो यहां से अपना premium आ जाएगा, यहां से अपना premium आ जाएगा, प्रीमियम अपना आएगा 18138, पहले यहां तक कर लिजिए, उसके बाद के जो parts है, आप देखोगे 4 and 5, 15 नमबर है ना, तो प्राक्टिकल में अपने को दिया, 3, 1, 3, अब दो अपने को दे रहा है, analytical question, discuss briefly what your answers to parts 2 and 3 suggest, about the singer's appetite to risk, so basically अगर मैं singer के appetite to risk का बात करूँगा, so the premium is higher than the expected loss, अपने expected loss निकाले थे न, अपना तो जो expected loss आ रहा था, that was, कितना आ रहा है, expected loss निहां से, expected loss अपना आ रहा है, dollars 1, 1, 4, 9, 0, 1, 1, 4, 9, 0, so basically बोलना चाहत है, premium is greater than the expected loss, which implies that the singer is risk averse, तो हम लोग का जो singer है, singer जो है, अपना वो क्या है, risk averse है, ठीक है, also implied by the singer's iso-elastic utility function, iso-elastic utility function मतलब constant relative risk aversion, मतलब अगर उसका wealth बढ़ेगा, तो भी वो percentage same रखेगा, तो अपने को क्या करना है, risk को अपने को कम करना है, और certainty को अपने को बढ़ाना है, ठीक है, and buying the insurance at any premium, lower than this, would give a higher expected utility, ठीक है, and buying the insurance at any premium, lower than this, so they might prefer to buy the insurance, now they are saying suggest two reasons why an insurer may not want to cover this risk, वो इस risk को कवर क्यों, वो इस रिस्क को कवर क्यों, मने, why may not want to, insurers manage their exposure by pooling risks, वो लोग रिस्क को क्या करता है, पूल करता है, because insurance, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक जन लेता है, बहुत लोग लेता है, इसका जो नेचर है, वो कैसा है, इसका जो नेचर है, वो कैसा है, unusual nature है इसका, ठीक है, and it might be difficult for an insurer to pool with other risks, बने दूसरों risk के साथ में pool करने में problem होगा, so they might not keen, so they might not be keen to take on such a risk, वो लोग, basically asset insurance करने में interested नहीं होगा, question देखो, suggest two reasons by an insurer, policyholder नहीं बोला है, बोला है क्यों insurer इसको cover नहीं करेगा, ठीक है, insurers also need to be able to estimate the probability of a risk event, in particular the insurer's view on the likelihood of each risk might differ from the singer's view, बने वो जो estimate कर रहे हैं और singer जो estimate कर रहे हैं दोनों में हो सकता है, परक हो, which would mean that the insurance price differs from the value the singer places on the insurance, there is also potential for adverse selection, हो सकता है, singer को अपना गला के बारे में जाधा पता हो, तो वो जाके policy ले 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 ताकि insurance company का नुक्सान हो जाए, बिसकली उसको नुक्सान ना हो, इसको सिंगर को, if the singer wants the insurance, because they believe they are particularly likely to damage the vocal cords, which will make them a higher risk for the insurer and moral hazard, ठीक है, so basically this was an easy question, this was an easy question, इसका जो आगे का पार्ट से वो आप लोग रीट कर लीजेगा, now let's come to question no. 2, ठीक है, let's come to question no. 2, question no. 2 में आईए, state 3 potential uses for stochastic security price models, for each use explain why the model should be stochastic, for each use please explain why the model should be stochastic, to estimate the return on an asset portfolio, अपने को क्या बोला है, potential use बताने बोला है, सो, potential use में, to estimate the return on an asset oblique portfolio, because the stochastic model gives the distribution of the return, ओज अपने बनाते है न, LNST follows normal, LNS 0, because the stochastic model gives the distribution of the return, or because the return profile might not use a tractable distribution, to estimate the volatility risk on an asset portfolio, to estimate बहुर शॉर्टपॉल, to evaluate guarantees on products, because we'll need to know, how likely a guarantee is to bite, how likely a guarantee is to bite का मतलब क्या होता है, कि मैंने आपको बोला है, कि आप 100% pass हो जाओ के नहीं हुए, तो मैं 1,00 रुपे दूँगा, for example, तो अगर मानलों बहुत लोग पास नहीं होंगा, तो that guarantee is biting me, तो guarantee is to bite and the value in each case, to price options, because the distribution of the underlying assets might be complex, or the options might be path dependent, to calculate capital requirements, the charts below, show sample pass for 3 different stochastic processes, तो पहले वाले में negative हो जा रहा है, तो पहले वाले में negative हो जा रहा है, फिर positive हो रहा है, so path 1, a Vena process has independent, normally distributed increments, it is not simple to judge this from the chart, path 1 appears to be a Vena process, but वो 0 से चालू हो रहा है, दूसरा वाला आगे से चालू हो रहा है, Vena process के लिए नियम क्या है, W 0 should be 0, Vena process के लिए नियम क्या है, W 0 should be equal to 0, वो यहाँ पर नहीं हो रहा है, यह Vena process नहीं है, तीसरा वाला path में क्या हो रहा है, there is a spike, आप देखो 100 पे एक spike है, so क्या बूल रहा है, a Vena process has continuous sample path, the path 3 appears to have a discontinuity, discontinuity है, 100 पे discontinuity है, तो फिर यह भी, unlikely to be a Vena process, ठीक है, 9-3 में से कौन सा Vena process था, खाली पहला वाला था, ओके, नहों कम तो दे नेक्स पाट अधी कुस्टिन, the chart below shows a single sample path, the chart below shows a single sample path of a Vaseasek model, represented by the following stochastic differential equation, अपने को क्या दिया वे धिहान देना, DRT दिया वे अपने को, so DRT is equal to कपप мо a theta minus RT DT plus सिगma DW hat T ऩर वे देना, describe the likely impact on the chart of the following parameter changes क्या कर रहे हैं लोग सिग्मा को बढ़ा रहे हैं थीटा को बढ़ा रहे हैं कप्पा को कम कर रहे हैं ठीक है तो सब से पहले सिग्मा को बढ़ा रहे हैं सिग्मा controls the volatility of the process so an increase in sigma will result in an increase of the overall volatility मतलब जो overall जो हमारा volatility है वो बढ़ जाएगा ठीक है the maximum and minimum points on the chart would likely to be higher chart पे आपको maximum minimum points दिख रहे हैं ना like something above than 5% and something below than 1% अभी धीदे करके और बढ़ जाएगा maximum minimum points बढ़ जाएगा theta represents the mean level of the short rate and increase will result in an increase in the average level of path बने basically हमारा जो जो पात हमारा भी ऐसे है ठीक है अब अगर बोलता है theta बढ़ जाएगा shift the path upwards shift the path upwards तो मतलब क्या है अब यहीं जो हमारा path है यह कुछ ऐसा हो जाएगा ठीक है and पहले वाले part में जब sigma बढ़ेगा तो जो हमारे जो basically कुछ इस तरीके से थे अब वही चीज हम लोग का कुछ इस तरीके से हो सकता है because बोलता है maximum minimum points हमारे जो है वो बढ़ जाएगे kappa determines the speed of reversion a reduction means a slower speed of reversion so the path is likely to drift more before reverting to theta so basically if the path was like this now the path will become like this मतला थोड़ा जादा टाइम लगेगा उसको rebound करने में ठीके ना जो तुमारा rebound यहां हो जा रहा था अब वह हो सकते तुमारा rebound यहां होगा ठीक है so the path is likely to drift more before reverting to theta ठीक है I hope so this is clear आईये तीन नमबर में आईये अब यहां पर अपने को बोला है deterministic and stochastic so this is not in the syllabus stochastic which is chapter 5 and behavioral finance and stochastic dominance यह सब सब syllabus में नहीं है ठीक है ना so question number 3 is not in the syllabus again question number 4 question number 4 भी syllabus में नहीं है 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 कुछन नम्र 9 देखिएगा कुछन नम्र 9 अभी हम लोग करेंगे consider a market that satisfies the assumptions of the CAPM model the market contains only three assets with the following attributes asset one market cap expected return दे दिया asset two asset three यह तीन अपने को दे दिया है the variance covariance matrix is given asset one का asset one के साथ में is the variance ठीके न यह वाला जो अपना principle diagonal है this is the variance so using the figures provided that the market portfolio has a beta of one okay a portfolio P on the efficient frontier is invested 30% in asset one so 30% जो है वो अपना asset one में है okay and 70% जो है वो है अपना asset three में ठीक है so basically 30% और यहां पर अपना आ जाएगा 70% calculate the expected return and standard deviation of portfolio P ठीक है determine the market price of risk and the risk free rate suggest reasons why it may not be appropriate to estimate parameters for an asset pricing model using past data past data को use करके क्यों it is not appropriate so सबसे पहले अपने को क्या निकालने बोला है पहले पाट में जो की चार नबर का है market portfolio का beta market portfolio का beta तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना पड़ेगा अपने को beta निकालने पड़ेगा assets का उसके लिए अपने को निक然后 पड़ेगा covariance फिए सबसे पहले ध्यान धेना इस सबसे लिए ध्यान देना मार्केट काप्लेज़िशन बुला है सिक्स पोर एंटेन तो थर्टी परसेंट इस आसे ट्वन ठीक है एस कोटी परसेंट सॉरी इस पोरंटेनन ना तो तोटल में तुमारा कितना हो रहा है 20 हो रहा है ठीक है तो 6 by 20 actually 30% भूल से बोल दिया और 4 by 20 है अच्छा हां ठीकी तो बोला 30% 20% और 50% ऐसे कर क्या रहे है ठीक है तो सबसे बहुत अपने निकालेंगे सबका कोवेरियंस मार्केट के साथ में so covariance 1,m so covariance of the asset 1 with the market is what 6 by 20 मैं अगर इसको simplify कर दूँ तो पहले मेरे को मार्केट के लिए एक वो बनाना पड़ेगा तो मार्केट जो है वो है क्या है मेरा 6 by 20 into 1 plus 4 by 20 into 2 plus 10 by 20 into 3 अब करो तो आप जैसे माल लो अपने को निकालने बोला है कोवेरियंस 1 का मार्केट के साथ में तो अपने क्या करेंगे 6 by 20 into covariance 1 1 है ना प्लस 4 by 20 into covariance 1 2 plus 10 by 20 into covariance 1 3 क्लियर है covariance 1 1 पता है covariance 1 2 पता है covariance 1 3 पता है similarly हम लोग निकालेंगे covariance 2 का मार्केट के साथ में तो अगें सेम चीज होगा 6 by 20 into covariance 2,1 प्लस 4 by 20 into covariance 2,2 प्लस 10 by 20 into covariance 2,3 ठीक है इसी तरीके से अपने निकालेंगे covariance 3 कमा मार्केट तो इस अगें 6 by 20 into covariance 6 by 20 into covariance 3,1 प्लस 4 by 20 into covariance 3,2 plus 10 by 20 into covariance 3,3 ठीक है अगेंगें वी डिट तो केलकुलेट variance of the market तो variance of the market is what covariance वो variance market market ठीक है ना तो ऐसे भी कर सकते हैं या फिर इसको ऐसी भी कर सकते हैं या फिर इसको ऐसे भी कर सकते हैं वेरेंस ओफ मार्केट इस वॉर्ट variance of 6 by 20 into 1 4 by 20 into 2 plus 10 by 20 into 3 weight square into variance plus weight square into variance plus weight square into variance plus 2 into weight into weight into covariance and so on ठीक है तो आप कैसे करेंगे ध्यान देन weight square so 6 by 20 square weight square into variance plus weight square into variance plus weight अब अब जिसे माल लो weight into weight into covariance आएगा अपना 1,2 का ठीक है covariance आएगा अपना 1,2 का फिर 1,3 का और फिर आएगा 2,3 का 2,3 का ठीक है ना 2 into weight into weight into covariance plus 2 into अब जिसे माल लोग 4 by 20 कर रहे हैं और 10 by 20 कर रहे हैं तो अपना जो covariance आएगा covariance जो आएगा वो आएगा 2,3 का फिर इसके बाद में 2 into 1,3 हो गया 2,3 हो गया sorry 1,2 हो गया 2,3 हो गया 1,3 नहीं वा ना so 2 into 6 by 20 into 10 by 20 into covariance 1,3 अब इसको पुरा कॉमलों को solve करना पड़ेगा इसके बाद में अपना जो आएगा बीटा so बीटा 1 अपना जो आएगा that is covariance 1,m by variance of the market हना similarly बीटा 2 जो आएगा covariance 2,m by variance of the market बीटा 3 जो आएगा covariance 3,m by variance of the market फिर बीटा of the market so market का बीटा कैसे आएगा ध्यान देना 30% बेटेज है पहले वाले का so basically अपने क्या करेंगे 30% इन्टू बीटा वन प्लस 20% इन्टू बीटा 2 प्लस 50% इन्टू बीटा 3 ठीक हैं फिर बोल रहा है का पॉट्फोलियो पी ऑन दीफिशेंट फ्रंटियर 30% एसेट बने 70% एसेट 3 एपी निकालने बोला और स्टैंडर्ड डिवेशन निकालने बोला है पॉट्फोलियो गा तो यह तो बहुत ही सिंपल है यह लगा सबको समझ में आया को मेरेको लगता है अब टी की बात करें तो 30% आगर अपने को निकालना है एपी एपी अगर अपने को निकालना है 30% should be invested in return कितना दिया है 5% दिया है फिर उसके बाद में 70% should be invested in 8.5% ठीक है similarly जब इसका हम लोग variance निकालेंगे तो variance कैसे निकालेंगे weight square into variance 0.3 का square into variance of 1 plus 0.7 0.7 का square into variance of 2 sorry 2 नहीं है variance of 3 हो गया आपर ठीक है फिर plus 2 into weight into weight into covariance 1,3 weight into weight into covariance अब इसी का फिर अपने को अगर मान ले SG निकालना हुआ तो अपने करेंगे root under variance of P ठीक है फिर उसके बाद में क्या बोल रहा है determine the market price of risk and the risk free rate market price of risk and the risk free rate so market price of risk अपने को निकालना है market price of risk निकालना है so बोला है ना P on the efficient frontier मतलब P एक efficient portfolio है ठीक है तो अपने क्या बोल सकते हैं E P minus R is equal to capital market line का formula देखो E M minus R E M minus R into SD P by SDM यही है formula ठीक है ना efficient frontier पर जो भी होगा उसको इससे pass करना ही पड़ेगा E P minus R is E M minus R S D P by SDM ठीक है तो अपने को E M पता है E M E M अपने को निकालना पड़ेगा E M अपने को निकालना पड़ेगा So expected return on the market तो निकाली जाएगा अपने को देई दिया है So E M और S G M निकाला है वेरियंस अफ़ी मार्केट तो निकाली चुक है अपन वेरियंस अफ़ी मार्केट अपने निकाल चुके है खली एक E-M निकालना है which is 0.3 into 5 plus 0.2 into 7 plus 0.5 into 8.5 तो अपना E-M आ जाएगा right so अपना E-M कितना आ रहा है E-M अपना आएगा 30% into 5% 20% into 7% 7 है ना हाँ फिर 8.5 है plus 50% into 8.5% यह अपना E-M आ गिया ठीक है SDM अपने निकाली लेंगे तो सब कुछ पता है खाली R नहीं पता है अपने को यह वाला अपना R निकल जाएगा ठीक है and market price of risk जो होता है ठीक है which is E-M E-M minus R by sigma M excess return per unit of risk on the market portfolio ठीक है market price of risk निकल गया ठीक है ठीक है फिर बोलता है फिर इसके बाद में बोलता है suggest reasons why it may not be appropriate to estimate parameters for an asset pricing model using past data तो past data को use क्यों नहीं करना चाहिए because the past is not a good guide to the future data incomplete होगा inaccurate होगा sufficient historical data अपने पास में नहीं होगा जिससे अपने को substantial statistical errors हो सकते हैं ठीक है the true parameters of the model may change over time true parameters of the model the true parameters of the model may change over time right the true parameters of the model may change over time the assumptions underlying the asset pricing model may not be accurate जो भी अपना CAPM का जो assumptions है हो सकते हैं कुछ कुछ accurate नहीं हो any other sensible suggestions ठीक है in the next part of the video we are going to cover more sums from April 23 attempt thank you